गाजियाबाद का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक महिला से बाइक सवार चैन छीनते दिख रहे हैं। बता दें, महिला SDM की पत्नी है। लूट के दौरान वह जमीन पर गिर जाती हैं। यह पूरी घटना का सीसीटीवी वीडियो सामने आया है। अब पुलिस बदमाशों की तलाश में जुट गई है। वहीं इस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर लोग तंज कस रहे हैं। जानकारी के मुताबिक फर्रुखाबाद के एसडीएम संजय सिंह की पत्नी वसुंधरा में दो बेटों के साथ रहती है। उन्होंने बताया कि वह सुबह साढ़े ग्यारह बजे दूध लेने गई थी। जब वह लौट रही थी तो उनके साथ यह घटना हुई। चैन छीनने के दौरान गले में खरोंचें आई और घुटने में भी चोट लगी। सीसीटीवी फुटेज देखने में पता चलता है कि बदमाशों ने तीन सेकंड में घटना को अंजाम दिया। वहीं पुलिस ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। बता दें, गाजियाबाद में पिछले कुछ वक्त से इस तरह की घटनाओं की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली है। कुछ दिन पहले ही बदमाशों ने इंदिरापुरम में एक एनआरआई महिला से पाँच लाख रुपए की कीमत के गहने लूट लिए थे। इसके साथ ही गाड़ी, फोन चोरी जैसी तमाम घटनाएं गाजियाबाद में घटित हो रही हैं। इन सभी को लेकर लोग पुलिस पर कसकर तंज कस रहे हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।